आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, पेरे नाम इसे धान तक नहीं होते ही, इस्टेडी ग्लोस पे आपका बहुत दोस्भागत है क्या बात है भाई, क्या बात है, विशुराद मिसाइल सिस्टम भारत को मिल गया है भाई देखो आप निर्भर और DRDO के लिए अप तालिया बजाते रहो, तालिया रुकनी नहीं चाहिए क्योंकि जिस तरीके से DRDO काम कर रहा है, मजा ही आ गई है AON, Acceptance of Necessity, वो चीजे जो आर्मी को चाहिए ही चाहिए तो इसलिए आर्मी प्रोक्योर करेगी, very short range air defense system और विश्वराड very short range, बहुत ही short range air defense system, man pad है ये, ठीक है, portable है ठीक है, अभी हम इसकी बात करेंगे अच्छे से, अब देखें, ये missile system है, ठीक है missile निकलेंगे इससे, mountains के लिए जवरदस्त, पहाडों पे, अब ना ही पाकिस्तान आएगा, ना ही चीन आएगा D.I.D.O. ने इसको develop किया है, तीन से चार साल लगेंगे अभी, इस system को आने में, ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ बहातातर रश्या से भी बात कर रहा था, कि उसके system को ले ले, ठीक है, बट क्यूंकि आप निर्भर priority पे था, तो वो बात जो है, वही रुख गई अब आपको बता दू कि जो total cost है, ये आर्मी को भी दिया जगा, नेवी को भी दिया जगा, 4,276 करों है अब वही मैंने बताया ना कि 2018 से लगातार भारत रश्या से बात कर रहा है, क्यूं कर रहा है, क्यूंकि चाइना ने हमारी नाग पे दम किया हुआ है और पाकिस्तान में भी इस्टर्न और वेस्टर्न दोनों ही जगा, problem create की है चाइना ने हमको इस तरीके escape portable system की बहुत ज़ादा जरूरत है अब ये बोल रहे हैं जो इनका इगला S है, रश्या का, ये भी, ये ही man pad है, ठीक है और हमको ये दे दो, बट इसकी cost 1.5 billion dollar है, 1.5 ठीक है मतलब कहां 4,276 करो, कहां 1.5 billion dollar, मतलब एक तरीके से 4 गुना तो अब ये इस system के अंडर जो है, ठीक है, ये रश्या के जो इगला M system है उसको replace करेगा, जो हम already use कर रहे हैं, तो पहली बात तो हमारा खर्चा ही बचेगा, अच्छे से, और ये ज़्यादा efficient है, अब ये missile system क्या है देखे, ये it will kill meantu की low altitude aerial threats, पाकिस्तान आज कल बड़े सारे drones भेज रहा है, ठीक है, तो जो low altitude, ऊपर तो missile ही चली जागी है, अकाश, अगनी, ये सब काफी है ठीक है, पृत्वी, लेकिन जो low altitude पे आ रहा है, उसको विशुराद जो है, वो देखेगा, ठीक है man portable air defense system, जिसको man pad कहते हैं, वो देखे न, rocket launcher आपने देखा होगा, सनी दियोल को rocket launcher लेते हुए कहीं पे भी मारते हैं, इतना ऐसा लगता है कि दुकानों पे मिलता है, सनी दियोल तो ऐसे rocket launcher पिछले, जो movies थी, वो लेके घुमते थे तो ये man pad है, और D.I.D.O. ये कह रहा है, ये बहुत हलका है, ठीक है, rocket launchers भाई, आपको पूरा का पूरा ये launcher और उसमें missile डालनी होती है, छोटी missiles, लेकिन वो भारी होती है बहुत, ये बहुत हलकी है, very good, क्या बात है, designed and developed indigenously by D.I.D.O. आत निर्भर, D.I.D.O. ने इसको करती है, ठीक है, दो successful flights, इसका, ये इसकी तेस्टिंग बहुत पहले से चल रहे है, 2018 के बाद से ही, project जो है, वो शुरू हो गया था, और इसकी चांदीपूर, जहां पर सब, जितने भी जो test है, D.I.D.O. के वो यहीं पर ही होते है, तो ओडिसा में, चांदीपूर, ओडिसा जो है, वो दुगना हो जागी, देन उसके बाद reaction control system, ये again, control करने के लिए, maneuver करने के लिए, बहुत ज़्यादा काम आता है, और integrated avionics है, मतलब देखें, ये खाली ऐसा नहीं है, कि आपको ऐसे निचाना लगाना पड़ेगा, रहे, कहा गया, कहा नहीं, आप बस ऐसे feed करो, system है, पूरा-पूरा computerized, बाकी अपने आप काम कर देगा, ठीक है ना, और ये आप हाथ से चला सकते हो, बहुत बड़ी बात है, और जैसा कि हमने बताया कि mountains पे बड़ी करेगा, बहुत सही करेगा, कैसे भारत को help करेगा, भाई, simple जी बात है, China, Pakistan, देखिए, when come to man portable air defense system, there was a critical gap in the army inventory, army का statement आया है ये, कि भाई, army inventory में बहुत बड़ा critical gap था, हमको वो सारी चीजे चाहिए, जो की दुश्मनों के पर खच्चे उड़ा दे, अगर एक भी चीज की कमी हुई, inventory में वो नहीं है, तो वो एक loophole है, जिसका use करके, दुश्मन हम पे अमला कर सकता है, तो अगर हम eastern और northern borders की बात करें, और especially western borders की भी बात करें, तो ये हमको बहुत ज़ता help करेगा, पाकिस्तान और चाइना दोनों से ही निपटने के लिए, क्यों LOC में भी बहुत बड़ी problem चलती रहती है, वो ड्रोन्स आजकल वेजने भी यह, और इधर चाइना तो problem create करता ही करता है, अब exact specifications हमको नहीं पता, DRDO खुलके थोड़ी ना बताएगा, कि यह देखो देखो भईया कितनी बड़ी है specification है, ताकि हर कोई copy कर ले, वो नहीं बताएगा, लेकिन एक चीज़ तो है, कि यह काफी हलका है, और यह काफी ज़्यादा efficient है, ठीक है ना, यह चीज़, अब देख और आदो खेल खतम, ठीक है, लेकिन वो 25 किलो मीटर तक ही जा सकते हैं, यह चीज़ है, और उसको आपको LOC के बाद में, थोड़ा सा दूर आपको deploy करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे आप सीधा LOC पे, जहाँ पे भी आप खड़े हो, जिस पहाड़ पे आप खड़े हो, आप यह ले जा सकते हो, और मार सकते हो यह, तो आप हमारे defense system के लिए, defense forces के लिए बहुत दा critical होने वाला है, यह चीज़ है, और यह easy और quickly है, मतलब जैसे कई बार क्या होता है, कि आपको deployment कितनी तेज हो रहा है, इस पे भी depend करता है कि आप जीतोगे कि हारोगे, लेकिन इस थसे कीज़ है।